हेलो गाइस, इस वीडियो में जानेंगे कि आप iPhone to computer या Windows Laptop में कैसे अपनी Photos Videos ट्रांसफ़र कर सकते हो। अगर आप अपने iPhone की स्टोरेज फुल से परेशान हो और आप खाली करना चाहते हो अपने Laptop में सेंड करके, तो अभी आप कर सकते हो, वरना वैसे नॉर्मली भी आप कोई चीज़ Photos Videos सेंड करना चाहते हो अपने Laptop में तो भी आप कैसे करोगे। सबसे पहले आपको अपने iPhone को वायर के साथ कनेक्ट कर लेना है, iPhone को Laptop या कंप्यूटर के साथ, ये कनेक्शन ज़रूरी है, ठीक है। सेकंड ट्रिक, आपको कनेक्ट करने के बाद में iPhone में ना पॉपअप शो होगा ट्रस्ट और डोंट ट्रस्ट का। You have to click on trust, otherwise आपका फ़ोन कनेक्ट नहीं होगा, राइट। ट्रस्ट बटन के ऊपर क्लिक करो, पासवर्ड एंटर करोगे अपना लॉक स्क्रीन का, राइट। आपको पासवर्ड एंटर करने की ऑप्शन शो होगी, आपको पासवर्ड एंटर करना है, फिर आपका फ़ोन जो है ना वो कनेक्ट हो जाएगा Laptop के साथ। अब आपको दोस्तों कनेक्ट करने के बाद में एक वेबसाइट ओपन करनी है जिसका नाम है थ्री यू डॉट कॉम। उससे आपको ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। बहुत बढ़िया सॉफ्टवेयर है, एक नंबर सॉफ्टवेयर। मेरे को, मैं इसे तीन चार सालों से यूज़ कर रहा हूँ। The one of the best software I have ever seen. Free है, टोटली फ्री है, कोई पैसा पे नहीं करना पड़ता। विंडोज़ के लिए इसको डाउनलोड कर लो। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया, पिछले तीन चार सालों से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, फुल फुल भरपूर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। सो अभी चलते हैं इन्फो, राइट। सो जैसे ये सॉफ्टवेयर ओपन करोगे, इंस्टॉल कर लोगे, iPhone को कनेक्ट कर लो, ट्रस्ट कर लो, पासवर्ड एंटर कर लो अपने iPhone में, तो आपका फ़ोन जो है ना यहाँ शो होना शुरू हो जाएगा। सारी इन्फॉर्मेशन शो कर रहा है यहाँ iPhone की, कौन से iOS वर्जन पे है, जेल ब्रेक है कि नहीं, कब वारंटी एक्सपायर होनी है, बैटरी हेल्थ कितनी है, चार्ज टाइम कितना है, कितनी स्टोरेज रह गई है, ए टू जेड सब कुछ शो करता है, ठीक है। सो अभी आप देख सकते हो कि अगर आपको Photos Videos ट्रांसफ़र करनी है, आपको लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ फ़ोटो सेक्शन देखने को मिल रहा है, इधर आ जाना है। और ये जो ट्रिक है ना सिर्फ iPhone तक ही नहीं सीमित, आप अपने आईपैड का भी कोई भी डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो अपने Windows computer Laptop में, सेम यही ट्रिक यूज़ करके। Photos ओपन करो और कोई भी अगर आपको Photos, अगर आपको सारी की सारी फ़ोटो सेलेक्ट करनी है, आप सारा कैमरा रोल, ऊपर यहाँ ऑप्शन है कैमरा रोल का, राइट, आप इसको सेलेक्ट कर लो और सारा की सारे Photos आपकी ट्रांसफ़र हो जाएंगी। अगर आपको कोई सिंगल सिंगल फ़ोटो सेंड करनी है या वीडियो सेंड करनी है तो आपको वो वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। Let's assume मैं ये वाली वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ और एक्सपोर्ट बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। ये एक्सपोर्ट बटन है, देख लो, ठीक है। सो इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ अपनी सेव कर लो, किस जगह पर आपको सेव करनी है। मैं ओके करता हूँ और मेरी वीडियो सेव हो गई और ओपन फोल्डर के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ ये जो मेरी वीडियो है ना वो यहाँ पर आ चुकी है। सो इन this way आप अपनी Videos Photos को एक्सपोर्ट कर सकते हो अपने Laptop में, अपने iPhone से। सो, कैसी लगी ये trick, do let me in the comment section. Thanks for watching. इस वीडियो को लाइक कर देना अगर अच्छी लगी हो। ईजीएस्ट मेथड है, फ्री में, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। Thanks for watching, thank you so much.